नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रिगार्डिंग Xinjiang और Xinjiang में चल रहे genocide के बारे में। Xinjiang क्या है, वहाँ पे genocide किस तरीके से होता है और किस तरीके से यहाँ पे चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी का बहुत बड़ा रोल है, उसके बारे में बात करेंगे। और स्पेसिफिकली ये भी बात करेंगे कि आज की डेट में दोबारा से ये इशू न्यूज़ में क्यों आया है, because किसी यूएस स्टेट डिपार्टमेंट की स्पोक्स पर्सन ने ये कहा है कि चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी के द्वारा जो Xinjiang में genocide यानी कि नरसंहार हो रहा है वो ऑलमोस्ट सिमिलर है टू नाजी जर्मनी, जिस तरीके से अडोल्फ हिटलर के अंडर जर्मनी में जूस के साथ जो बिहेवियर हुआ था वही सेम चीज आज Xinjiang में उइघुर के मुस्लिम्स के साथ हो रहा है। तो इसी पूरी स्टोरी को यहाँ पे समझेंगे, क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है। आइए जानते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से। इसके अलावा आप सोशल मीडिया पे भी मेरे साथ जुड़ सकते हैं। StudyIQ की ऐप के ऊपर ये वाले कोर्सेज अवेलेबल हैं जो कि मैंने खुद तैयार किए हैं, इनको आप जाके देख सकते हैं। हिस्ट्री का थाउजेंड एमसीक्यूज कोर्स, पॉलिटी का थाउजेंड एमसीक्यूज कोर्स और यूपीएससी का पास्ट ईयर Prelims का डिस्कशन का कोर्स। ये सभी कोर्सेज आपके लिए हेल्पफुल हो सकते हैं जो कि आपके आने वाले Prelims में काफ़ी ज़्यादा मदद कर सकते हैं आपकी। राइट, सो सबसे पहले हम कुछ बेसिक से स्टार्ट करेंगे। आपको कुछ जानकारी देना चाहूँगा मैं regarding Xinjiang and regarding the Uyghur Muslims. तो Xinjiang क्या है? Xinjiang basically Xinjiang Uyghur autonomous region है। जिस तरीके से जो स्टेटस तिब्बत ऑटोनॉमस रीजन का है, तो वैसे ही Xinjiang भी एक ऑटोनॉमस रीजन है, एक स्वतंत्र क्षेत्र है और ये पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना के अंडर आता है, located in the north western part of the country, right. ये जैसा कि आप देख सकते हैं नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में बहुत बड़ा प्रोविंस है एरिया वाइज, और ये वाला जो प्रोविंस है ये इंडिया के साथ भी बॉर्डर लगता है, पर्टिकुलरली जो अक्साई चिन का पार्ट है भारत का, उसके साथ भी इसका बॉर्डर यहाँ पर टच होता है। ये चाइना का आज की डेट में largest natural gas producing region भी है। यहाँ पर जो रहने वाले लोग हैं उनका नाम है उइघुर मुस्लिम्स। इसके कई तरह के स्पेलिंग्स हैं, उइघुर वाई के साथ, आई के साथ, both are equally fine. Uyghur कौन है? उइघुर एक Turkic speaking minority ethnic group है जिनका वैसे ओरिजिनेशन जो है वो हुआ है from some regions of Central Asia, और चाइना ने इनको जो औहदा दिया हुआ है, जो स्टेटस दिया हुआ है, that is basically of ethnic minority, यानी कि जातीय अल्पसंख्यक समुदाय का, या फिर चाइना ये बोलती है कि ये एक रिलीजियस माइनॉरिटी है within a multicultural nation. The Uighurs are recognised by the Chinese government only as a regional minority within a multicultural nation. अब आपको मालूम होगा चाइना प्राइमरीली एक बुद्धिस्ट कंट्री है, लेकिन क्योंकि ये मुस्लिम माइनॉरिटी ग्रुप हैं, सो इनके साथ थोड़ा सा बर्ताव जो है वो अलग तरीके से होता है, गलत तरीके से होता है। यहाँ पर सबसे प्रमुख है इनके द्वारा चलाए जाने वाले री एजुकेशन कैंप्स। ये जो री एजुकेशन कैंप्स हैं कब शुरू किए गए थे? ये री एजुकेशन कैंप्स बेसिकली शुरू किए गए थे लगभग 2017 से, जब से Xinjiang में बेसिकली जो मुस्लिम्स रहते हैं उनकी इंडोक्ट्रिनेशन के लिए 2017 में शुरू किए गए। किसके द्वारा? CPC, Communist Party of China के द्वारा शुरू किए गए। किस नाम के अंडर शुरू किए गए? देखिए, वैसे तो री एजुकेशन कैंप्स हैं, लेकिन जो नाम है वो रखा है vocational education and training centres. यहाँ पर होता क्या है, कई सारे लोगों को एक साथ इकट्ठा कर लिया जाता है और उनको इंटर्नमेंट कैंप्स में डाला जाता है, which have been operated by the Xinjiang Uyghur Autonomous Region government only. ये इंटर्नमेंट कैंप्स बेसिकली क्या होते हैं, लोगों को बिना किसी चार्ज के, बिना किसी जुर्म के उनको यहाँ पर कैद किया जाता है, उनको फिर वहाँ पे पढ़ाया जाता है अपने हिसाब से। एंड मोर इंपॉर्टेंटली ये एक तरीके से आप ऐसा मान सकते हैं डिटेंशन कैंप्स होते हैं, यानी कि लोगों की मर्जी के खिलाफ उनको यहाँ पर रखा जाता है। ये एक बेसिक आइडिया है जो कि यहाँ पर होता आ रहा है काफ़ी लंबे समय से Xinjiang में उइघुर मुस्लिम्स के साथ। अब ये चीज़ चर्चा में इसलिए आई, वैसे तो काफ़ी लंबे समय से चर्चा में थी, लेकिन हाल ही में यूएस स्टेट डिपार्टमेंट की स्पोक्स पर्सन मॉर्गन ऑर्टेगस, इन्होंने कहा, what has happened to the Uyghur people over the past few years is one of the most disturbing in the world. This is potentially one of the worst crimes that we have seen since the Holocaust. यानी कि हमने इतना बदतर अपराध आज तक नहीं देखा, इसके पहले ऐसा अपराध हमने देखा था हॉलोकॉस्ट के टाइम पे। हॉलोकॉस्ट, यदि आप इससे वाकिफ़ नहीं हैं टर्म से, हॉलोकॉस्ट बेसिकली उस टर्म को कहा जाता है जब हिटलर के अंडर जर्मनी चल रहा था और उन्होंने जूस के साथ, यहूदियों के साथ जो किया था, उस पीरियड को हॉलोकॉस्ट कहा जाता है। और वहाँ पर ऐसे ही जैसे इंटर्नमेंट कैंप्स बनाए गए हैं, वहाँ पर कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स बनाए गए थे जो कि बनाए गए थे ऑशविट्स के एरिया में। ये वो वर्ड है ऑशविट्स, एक एरिया है जहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स बनाए गए थे। अब मैं बात करना चाहता हूँ किस तरीके से चाइना यहाँ पर बेसिकली उइघुर की पॉपुलेशन को ख़त्म करने की कोशिश कर रही है और उनके साथ टॉर्चर भी कर रही है। दो रिसेंट इवेंट्स हैं जिसके थ्रू हम इसके बारे में बात करेंगे। प्राइमरीली मेरा फोकस रहने वाला है पहले इवेंट के ऊपर। जो पहला इवेंट है वो ये बताता है किस तरीके से सिस्टमेटिक स्टरलाइजेशन हो रहा है उइघुर की महिलाओं का, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये है, हाल ही में यूएस के कस्टम्स डिपार्टमेंट ने 13 tons of product made from human hair suspected of being forcibly removed from Uighurs imprisoned in the concentration camps, इसको रिट्रीव किया था, जिसके चलते ये चीज़ फिर से एक बार समाचार में आ गई है। खैर, मैं सबसे पहले बात करने वाला हूँ systematic sterilization of Uyghur women. इसको लेके कई सारी स्टडीज़ हुई हैं। ये वाली स्टडी आप देख सकते हैं, sterilizations, forced abortions and mandatory birth control, the CCP's campaign to suppress Uyghur birth rates in Xinjiang. इसके अलावा जो दूसरे वाला इवेंट है वो ये है, hair weaves from Chinese prison camps seized. तो वहाँ पर फोर्सिबली लोगों के बालों को काट कर उनको इकट्ठा किया जा रहा है और उनकी मार्केटिंग की जा रही है चाइना के द्वारा। ये केवल कुछ आइसोलेटेड इवेंट्स हैं जो अभी यहाँ पे सामने आपके सामने पेश किए हैं, लेकिन पूरी स्टोरी अगर आप जानेंगे तो आई गारंटी you काफ़ी ज़्यादा दिल दहल जाता है जिस तरीके से यहाँ पर जो Uighurs की कंडीशन हो रही है और चाइना इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। So let us begin now. Conditions of Uighurs in China में अगर आप देखें तो यहाँ पर कम से कम 10 लाख से भी अधिक टर्किश Uighurs हैं जिनको कि डिटेन किया गया है कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स में या फिर प्रिजन्स में या फिर ऐसी फैक्ट्रीज में जहाँ पर उनसे फोर्स लेबर करवाई जाती है। इनके साथ एब्यूज़ होता है, इनके साथ टॉर्चर होता है, रेप होता है और कई एक्सट्रीम केसेस में इनको मार भी दिया जाता है। इनफैक्ट जो सर्वाइवर्स बच जाते हैं उनके कुछ अकाउंट्स हैं जो अगेन मैं आपके सामने शेयर करना चाहूँगा। I begged them to kill me, Uyghur women describes torture to US politicians. तो ये एक रीसेंट इंटरव्यू था, पिछले साल ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा कि एक महिला जो कि सर्वाइवर थी उसने कहा कि मैंने उनसे बेग किया कि प्लीज़ मुझे मार दो, मुझे इस कंडीशन में नहीं जीना है। इसके बाद former inmates of China's Muslim re education camps tells of brain washing and torture. तो ये री एजुकेशन कैंप के अंदर, जैसा कि मैंने आपको बताया, केवल नाम है उसका वोकेशनल ट्रेनिंग, बट उस कैंप के अंदर हो क्या रहा है इसके बारे में किसी को नहीं मालूम। सर्वाइवर्स आके कहानी बताते हैं कि हमारी वहाँ पे ब्रेन वॉशिंग हुई, हमारे साथ वहाँ पे टॉर्चर हुआ and so and so. They absolutely show no mercy. और ये कुछ ऐसी फाइल्स हैं जो कि चाइना के ही द्वारा लीक हुई थी, जो दिखाती हैं किस तरीके से मास डिटेंशन हुआ है मुस्लिम्स का in the Xinjiang region. More than 400 pages of internal Chinese documents provide an unprecedented inside look at the crackdown on ethnic minorities in the Xinjiang region. ये रिसेंटली न्यूज़ है नवंबर 2019 की। इसके बाद एक और न्यूज़ है जो कि बताती है in China's crackdown on Muslims children have not been spared, यानी कि इन्होंने बच्चों को भी यहाँ पे छोड़ा नहीं है। In Xinjiang the authorities have separated nearly half a million children from their families, aiming to instil loyalty to China and the Communist Party. यानी कि री एजुकेशन के नाम पे बेसिकली जब उनकी इंडोक्ट्रिनेशन हो रही है तो उनसे ये कहा जा रहा है कि you should basically show your loyalty to China and to the Communist Party, that's all. ये उनका मेन पर्पस है। अगर हम देखें यहाँ पे चाइना की स्ट्रैटेजी क्या है, तो बेसिकली चाइना की स्ट्रैटेजी ये है, जैसा कि मैंने आपको बताया, मेन जो उनकी स्ट्रैटेजी है वो ये है कि हम उनके साथ सिस्टमैटिक स्टेरिलाइजेशन कर रहे हैं उइगुर की महिलाओं का। इसी को आगे बढ़ाते हुए China basically wants to destroy the Uyghur lineage. Uyghur की पूरी लीनिएज को डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं। They want to break their lineage, break their roots, break their connections and break their origins. जब आपने महिलाओं को फोर्सिबली स्टेरिलाइज कर दिया है तो पॉपुलेशन आगे नहीं बढ़ेगी, ठीक है, जिसके थ्रू वो उनकी पूरी पॉपुलेशन को इराडिकेट कर सकते हैं। इनका इसीलिए मकसद ये है, clear intent to eradicate the Uyghur people as a whole. अगर हम आगे देखें, 2019 तक गवर्नमेंट ने प्लान किया था to subject over 80% of women of child bearing age in southern Xinjiang to forced intrauterine devices, आईयूडीज उनके शरीर के अंदर प्लांट की गई एंड स्टरिलाइजेशन 80% महिलाओं के साथ ऐसा किया। अब चाइना वैसे तो वन चाइल्ड पॉलिसी काफ़ी लंबे समय तक पहले फॉलो करती आई थी अपनी पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए, लेकिन ये जो स्ट्रैटेजी है ये उससे भी दो कदम आगे चली जाती है, क्योंकि यहाँ पर इंट्रा यूट्रिन डिवाइसेस फोर्सिबली लगाई जा रही हैं, स्टरिलाइजेशन फोर्सिबली की जा रही है, और ऐसा नहीं कि वन चाइल्ड अलाउड है, कोई भी बच्चा यहाँ पर अलाउड नहीं है इस पर्टिकुलर स्ट्रैटेजी, इस पर्टिकुलर रणनीति के अंडर। और इनफैक्ट ये चाइना के ही डॉक्यूमेंट्स रिवील करते हैं कि उन्होंने ही कैंपेन चलाई है of mass female sterilization which is supported by state funding to carry out hundreds of thousands of sterilization in 2019 and 2020। State के थ्रू पैसा आ रहा है जो कि ये स्टरिलाइजेशन को ड्राइव कर रहा है। ये देखिए, ये डॉक्यूमेंट है, China's own documents show potentially genocidal sterilization plans in Xinjiang, यानी कि जेनोसाइडल कहने का मतलब उनका मेन जो उद्देश्य है वो नरसंहार का ही है। इसके बाद अगर आप देखें इसमें चाइना करता क्या है, चाइना बेसिकली सबसे पहले हंट डाउन करता है women of child bearing age, ऐसी महिलाओं को देखते हैं जो कि बच्चा पैदा करने लायक हैं और उनको ये पहले ढूंढते हैं, उनको हंट डाउन करते हैं। Once apprehended these women have no choice but to undergo forced sterilization. उनको ये दो ऑप्शंस देते हैं, या तो आप स्टरिलाइजेशन करवा लीजिए, अगर आप नहीं करवाएंगे तो हम आपको एक इंटर्नमेंट कैंप या फिर री एजुकेशन कैंप में दाखिल करवा देंगे। Once detained, women face forced injections, abortions and unknown drugs. तो या तो आप फ्री रहकर स्टरिलाइजेशन करवा लीजिए या फिर इंटर्नमेंट कैंप में चले जाइए, वहां पर जाकर भी आपको इंजेक्शन या अबॉर्शन या फिर कुछ अननोन ड्रग्स दे दी जाएंगी जिसके थ्रू आप बच्चा पैदा नहीं कर पाएंगी। सो बेसिकली इसके चलते जो इम्पैक्ट रहा, इम्पैक्ट ये रहा 2015 से लेकर 2018 के बीच में जो जनसंख्या के विकास का स्तर है उइघुर में वो 84% से गिर गया। इमेजिन दिस। और वहीं अगर आप देखें ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स के ही अनुसार जो स्टरिलाइजेशन का स्तर है वो बढ़ गया उइघुर, अ, Xinjiang में, लेकिन वो बाकी चाइना में कम हो गया। ये क्यों हुआ? क्योंकि 2015 के बाद आपको मालूम होगा वन चाइल्ड पॉलिसी के ऊपर चाइना का फोकस कम हो चुका था, और जब वन चाइल्ड पॉलिसी के ऊपर फोकस कम हुआ Xinjiang में फोकस वहां पर बढ़ चुका था। यहां पर पॉपुलेशन ग्रोथ रेट कम हो रहा है, स्टरिलाइजेशन ग्रोथ रेट बढ़ रहा है। काशगर जो कि उइघुर का ही एक छोटा सा प्रीफेक्चर है, only about 3% of married women of childbearing age gave birth in 2019. इसके बाद जब ये सारा का सारा डेटा एक्चुअली चाइना की वेबसाइट्स के ऊपर आता था, चाइना ने खुद ही अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को शट डाउन कर दिया, कहीं उसको लगे कि उसकी जो बेसिकली स्ट्रैटेजी है वो बाहर दुनिया को पता ना लग जाए। लेकिन इसके पहले ही कई सारी चीज़ों के बारे में लोगों ने स्टडीज़ कर ली थी, जिसके, जिसके चलते हम आज ये बात कर पा रहे हैं। तो होता क्या है कि वुमेन को करते हैं स्टरिलाइज और मेन को करते हैं detain in the prison camps. So with Uyghur men detained and women sterilized, the government has laid the groundwork for the physical destruction of the Uyghur people.
लड़का और लड़की दोनों को अलग कर दिया, लड़कों को प्रिजन कैंप्स में, लड़कियों की नसबंदी कर दी है, जिसकी वजह से अब ये पॉपुलेशन आगे ग्रो करने के लिए बिल्कुल भी आप कह सकते हैं पोटेंशियल ही नहीं रखती। At least half a million of the remaining Uyghur children have been separated from their families and are being raised by the state at so called children shelters. मैंने आपको दिखाया था न्यूयॉर्क टाइम्स की एक हेडलाइन थी जिसमें उन्होंने बच्चों को भी स्पेयर नहीं किया। यहाँ पर बीबीसी न्यूज़ भी इस चीज़ को कवर करता है, the Kazakh Muslims detained in China's camps. तो केवल टर्की मुस्लिम्स ही नहीं, कजाक के भी कुछ मुस्लिम्स हैं जिनको यहाँ पे डिटेन किया गया है, और ये चीज़ यहाँ पर बेसिकली उसी स्ट्रैटेजी को और ज़्यादा शो अप करती है। Very very interesting to note and in fact काफ़ी ज़्यादा हॉरिफिक है ये जानना कि ये पूरा का पूरा जो Genocide है, जो नरसंहार है, ये असल में तकनीकी रूप से चलाया जा रहा है, जो कि तकनीकी रूप से काफ़ी परिष्कृत भी है। यहाँ पर चाइना करती क्या है, बेसिकली सर्वेलेंस का इस्तेमाल करती है, और उस सर्वेलेंस को फैसिलिटेट करने के लिए उन्होंने एक ग्रिड मैनेजमेंट सिस्टम चलाया हुआ है। सिटीज़ और विलेजेस को तोड़ दिया है लगभग 500-500 लोगों के गुट में, यानी कि स्क्वायर्स बना दिए गए हैं ऑफ 500 पीपल, और हर स्क्वायर के अंदर एक पुलिस स्टेशन है जो कि कंप्लीट निगरानी रखता है अपने इनहेबिटेंट्स की, निवासियों की, by regularly scanning their identification cards, faces, DNA samples, fingerprints and their cellphones. तो कंप्लीट सर्वेलेंस है लोगों के ऊपर। और यहाँ पर Over a million Han Chinese watchers have been installed in Uyghur households, rendering even the intimate spaces subject to the government's eye. यानी कि उनके पास कोई अपनी प्राइवेट स्पेस भी नहीं छोड़ी है, क्योंकि जगह-जगह पे उन्होंने वॉचर्स लगाए हुए हैं जो कि चेक कर रहे हैं कि लोग बेसिकली कर क्या रहे हैं। देखिए, पॉपुलेशन कंट्रोल करना एक काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट टास्क होता है, लेकिन चाइना इस तरीके इसको कर रहा है सर्वेलेंस के थ्रू, और वो भी टेक्नोलॉजिकली ड्रिवन। और हैरानी वाली बात यहाँ पे ये आती है, China is a signatory to the genocide convention. Genocide convention जो बेसिकली Genocide को डिफाइन करती है और उसमें बताती है क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड होती हैं, चाइना उसको सिग्नेटरी है कि हम इस ऐसी चीज़ नहीं करेंगे। इसमें डेफिनेशन में किलिंग भी आती है, सीरियस बॉडीली हार्म आता है या फिर मेंटल हार्म आता है, deliberately inflicting conditions of life to bring about the group's physical destruction, जो कि यहाँ पर एग्जैक्टली यही हो रहा है, imposing measures intended to prevent births within the group, forcibly transferring children of the group to another group. सभी चीज़ें I think C, D and E तो चाइना बहुत ही तत्पर होकर कर रहा है और नंबर ए भी चाइना कर ही रहा है। अब हैरानी वाली बात यह आती है कि why is China a signatory जब ऑलरेडी इतना कुछ हो रहा है। यहाँ पे सवाल ये आता है कि अब इस चीज़ का होगा क्या। इसमें रिसेंटली यूएसए ने बहुत ही बड़ा कदम लिया जिसमें उन्होंने Uyghur human rights policy act को पास करने की बात की। The US government has begun to take steps in the right direction to avoid another human catastrophe, जिसके चलते कई सारे कांग्रेस के मेंबर्स हैं जो कि ऑलरेडी इसमें आगे आ चुके हैं और कह रहे हैं कि हमें सैंक्शंस इंपोज करने चाहिए on the responsible Chinese officials. और इसके चलते उनके प्रशासन ने, अमेरिका के प्रशासन ने ऑलरेडी मैग्निट्स्की सैंक्शंस को इंपोज कर दिया है। ये मैग्निट्स्की सैंक्शंस बेसिकली उन सैंक्शंस को कहा जाता है जो कि ऑफिशियल्स के ऊपर लगाए जाते हैं। इसमें चार चीनी ऑफिशियल्स के ऊपर सैंक्शंस लगा दिए गए हैं और उस एंटिटी के ऊपर भी सैंक्शंस लगा दिए गए हैं जो कि पूरा का पूरा सर्वेलेंस सिस्टम को रन करती है for the expansion of the camps in Xinjiang. लेकिन द थिंग इज, ये न्यूज़ भी आप देख सकते हैं कि US Senate approves the bill to sanction China over the Uyghur rights, और इसको लेकर प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने ऑलरेडी साइन भी कर दिया है। लेकिन द थिंग इज कि इट बिकम्स इंपॉर्टेंट कि यूएसए ने रिकॉग्नाइज तो कर दिया है, लेकिन अब बाकी कंट्रीज़ को भी इसमें साथ जुड़ना होगा। अगर यूएसए ने रिकॉग्नाइज कर दिया है, इससे ऑब्वियसली बाकी कंट्रीज़ को थोड़ा प्रोत्साहन मिलेगा कि हमें भी ऐसी चीज़ को जो है अपोज करना चाहिए। We should also join in an concerted effort to end the ongoing genocide in Xinjiang. इससे क्या होगा कि कई सारी लीगल रेमेडीज़ हैं, कई सारी और कंपनीज़ हैं जो कि यहाँ पर काम कर रही हैं, जिनको शायद मालूम ना हो कि, कि वो वाकई में एक मॉडर्न स्लेवरी चला रही हैं या फिर वो हो सकता है फोर्स लेबर चला रही हैं, वो वाली कंपनीज भी यहाँ से निकल जाएंगी। एक रिपोर्ट आई थी ऑस्ट्रेलियन स्ट्रैटेजिक पॉलिसी इंस्टीट्यूट के अनुसार, ये कहा गया था under conditions that strongly suggest forced labour, Uighurs are working in factories which are in the supply chains of at least 83 well-known global brands. यानी कि Uighurs को फोर्स लेबर में ऐसी ऐसी कंपनीज में काम करना पड़ता है जो कि आगे जाके सप्लाई चेन में का पार्ट बनती हैं बड़े-बड़े ब्रांड्स की, which include Apple, which include BMW, Gap, Huawei, Nike, Samsung, Sony, Volkswagen. तो अगर कंपनीज को मालूम पड़ेगा तो हो सकता है कंपनीज भी यहाँ पे आवाज़ उठाएं। तो इसीलिए यूएसए ने ये जो कदम लिया है ये काफ़ी अच्छा कदम है। और आगे जाके जैसे जैसे हम इन चीज़ों को बाहर लेकर आएंगे, बाकी कंपनीज, बाकी देश इसमें अपना सहयोग देंगे, तो हो सकता है यहाँ पर कुछ पॉजिटिव चीज़ निकल कर आए फॉर the Uyghur Muslims जिनके साथ नरसंहार हो रहा है Xinjiang में। एट द एंड एक ऑथर बहुत ही बेहतरीन तरीके से लिखते हैं कि आज के हमारे इंटरकनेक्टेड वर्ल्ड में हम केवल बायस्टैंडर्स ही नहीं अगर हम ऐसी चीज़ को देख रहे हैं और कुछ नहीं बोल रहे, बल्कि हम इसके भागीदार भी हैं अगर हम ऐसी चीज़ों को हमारे सामने होने दे रहे हैं। सो, इसी के साथ इस वीडियो को एंड करता हूं। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.